Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम jainism के बारे में पढ़ेंगे। jainism के बारे में क्यों पढ़ेंगे? तो देखो, अभी आपने क्या देखा, अभी आपने समझ गए होंगे, आपने बुद्धिज्म पढ़ाया, शायद उपनिषद पढ़ाया, ठीक है, पाणिनि के बारे में भी हमने पढ़ा। तो हम कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि जो लेटर वैदिक वाला टाइम पीरियड है, उस सोसाइटी में बदलाव आ रहा था। और जो सोसाइटी में बदलाव आ रहा था, ठीक है, पॉलिटिकली तो चेंज आ ही रहे थे, लेकिन लोगों की सोच में बदलाव आ रहा था, नए नए रिलीजन निकल के आ रहे थे। और नए रिलीजन क्यों निकल के आ रहे थे उसका भी कारण मैं बता देता हूं आपको कि जैसे जो पुराना उस समय पे, जैसे अर्ली वैदिक टेक्स्ट देखोगे, जो वेदास को देखोगे, तो उसमें जहां कमी रह गई उस कमी को पूरा करने के लिए नए क्वेश्चंस उठे, नए क्वेश्चंस में नए Ideas निकल के आए और नए Ideas लोगों को अच्छे लगे, लोग फॉलोवर बनकर नए रिलीजन इस तरह से निकल के आए। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, क्या क्या आप देखोगे तो वैदिक टेक्स्ट के हिसाब से वो जो रिलीजन रहा होगा वैदिक रिलीजन, तो उसमें इक्वालिटी नहीं थी। क्यों? वर्णा सिस्टम था तो लोग परेशान थे। अब वो इक्वालिटी नहीं थी, इनइक्वालिटी थी, तो इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में सवाल उठे और सवाल उठे तो जो नए Ideas आए, तो जैसे बुद्धिज्म, jainism, ये जो रिलीजन है, इनमें इक्वालिटी की बात की गई, ठीक है, तो वो पूरी कहानी है, ठीक। तो ये नए Ideas, नए क्वेश्चन जब आए, अब यहां पे आप वर्धमान महावीर की कहानी सुनोगे, समझोगे, ठीक है। तो मैं आपको स्पेसिफिकली jainism को वर्धमान महावीर से रिलेट करवाऊंगा। अब ऐसा नहीं कि jainism सिर्फ वर्धमान महावीर तक, मतलब उनके बाद से स्टार्ट हुआ है। टाइम फ्रेम अगर समझोगे तो जैसे 500 बीसी जो था, ठीक है, बिफोर कॉमन एरा देखा जाए अगर, आज से मान के चलो 2500 साल पहले इनका जन्म हुआ, ठीक है। अब इनका जन्म हुआ तो इनसे पहले jainism है। एक चीज और बता देता हूं, देखो माइथोलॉजी एक अलग दिशा में ले जाती है आपको, ठीक। माइथोलॉजी एक अलग दिशा में, जैसे आप कोई भी धर्म उठा लो, आप कोई भी धर्म उठा लो तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें होती है, ऐसा लगता है हमें कि ऐसा हुआ होगा क्या, क्या ऐसा सच में हुआ था, ठीक है, ये तो कहानियां हो सकती है, ऐसा सोचते हैं हम, लेकिन अब उस पर भी डाउट नहीं कर सकते हो आप, क्यों? क्योंकि वो एक रिलीजन का इंटीग्रल पार्ट है और कुछ चीजें ऐसी जिन्हें वैसे ही रहने दो। फिर एक क्या होता है, एक हिस्टोरियंस, वो भी अब क्योंकि आप एक मॉडर्न एरा में जी रहे हो तो आपको फैक्ट्स और क्या है वो उस चीज पे भी ध्यान देना होगा। तो हिस्टोरियंस एक अलग आपको कहानी बताते हैं। तो हम जैसे अगर आप जो हिस्टोरिकल ट्रेसेस के हिसाब से देखते चले, ठीक है, तो हिस्टोरिकल ट्रेसेस के हिसाब से अगर देखते चले हम, तो क्या होता है यहाँ पे बताया जाता है कि और रिलीजियस टेक्स्ट के हिसाब से भी देखते चले तो Vardhaman Mahavir was considered as the last and twenty fourth Tirthankar of Jains, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर्थ लास्ट तीर्थंकर, ये क्या कहानी सर समझाओ। तो जैन धर्म जो है, जैन धर्म में क्या होता है, जैन धर्म, जैन jainism और बुद्धिज्म काफी हद तक सिमिलर है, ठीक, इस चीज को ध्यान रखना। लोग तो कंफ्यूज भी हो जाते हैं, नहीं बुद्धा बोलते थे, नहीं महावीर बोलते थे, लेकिन डिफरेंस है। तो क्या होता है यहाँ पे कि जैन रिलीजन में आप ऐसा देखेंगे कि 24 तीर्थंकर्स हुए। तीर्थंकर्स कौन हुए? तो गॉड हुए, ऐसे मान लो अभी, ठीक है, गॉड हुए। अब गॉड कौन हुआ, तो गॉड कौन हुआ, तो मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि जैसे आप वर्धमान महावीर की अगर बात करते हैं तो जैसे बुद्धिज्म में आपने देखा कि गौतम बुद्ध जो थे, सिद्धार्थ गौतम जो थे, तो उन्होंने एक इंसान की तरह जन्म लिया, लेकिन अपने कर्मों से उन्होंने अपने आप को उस लेवल पर उठा लिया कि उन्हें भगवान माने जाने लगा, ठीक है। तो वही चीज यहां पे भी देखने को मिलेगी कि जो अलग अलग 24 तीर्थंकर्स हुए थे, 24 तीर्थंकर्स इंसान ही थे, लेकिन उन्होंने जब धरती पे आए, धरती पे आने के बाद में, जैसे हर रिलीजन में आप देख लो, अब कृष्ण भगवान भी क्या इंसान की तरह आए थे ना, लेकिन उन्होंने अपने कर्मों से अपने आप को क्या कर लिया, भगवान बना लिया। ठीक, उसी तरह से क्या होता है कि वर्धमान महावीर की अगर आप कहानी देखेंगे तो he was a Kshatriya prince of Licchavis, ठीक है, a group that was part of Vajji Sangha, ठीक है। तो लचावीस वज्जी संघ, ये क्या कहानी है, तो आप पढ़ के आए महाजनपदा, जब पढ़ रहे थे हमने वज्जी महाजनपदा वज्जी संघ पढ़ा था, तो यहाँ पे क्या अलग अलग कॉन्फेडरेसी थी, मैंने बताया कि छोटे छोटे जो जनपद थे, छोटे छोटे ग्रुप थे, वो सारे मिलके उन्होंने क्या किया, सारे संघों ने मिलके एक बड़ा महाजनपद टाइप से बनाया था। तो वैसे क्या है, लचावीस जो, तो लचावीस के क्षत्रिय प्रिंस थे ये, ठीक। लेकिन फिर वही वाली बात है कि सत्य की तलाश, जो मन में कुछ आ, कह सकते हैं बर्निंग क्वेश्चंस थे, उनकी चाह में उन्होंने क्या कर दिया, at the age of thirty he left home and went to live in a forest, ठीक है। तो जैसे इनसे अब jainism क्या है, पहले से चला आ रहा है ना रिलीजन, तो इनका कंट्रीब्यूशन क्या है, हम हमारी डिस्कशन को यहाँ पे स्पेसिफिक रख रहे हैं। तो वो अपना घर छोड़ के सत्य की तलाश में चले गए जंगलों में, तप किया, सारी चीजें की, ठीक है, तप किया, सारी चीजें की। For 12 years he led a hard and lonely life, at the end of which he attended enlightenment. और फिर क्या होता है, अपने कर्म से, अपने विचारों से उन्हें एनलाइटमेंट मिलता है, ठीक है। तो वही कहानी है। अब जैसे आप एक शक्तिमान एक प्रोग्राम आता था, शक्तिमान में क्या होता था, गंगाधर जो था ना, तो वो एक मजेदार चीज मुझे वहां से जानने को मिली, मैं आपको रिलेट करवाता हूं कि गंगाधर क्या था, न्यूज रिपोर्टर था, एक इंसान था, तो लेकिन वो शक्तिमान कैसे बन गया, उसने अपने अंदर जो अपनी शक्तियां थी उन्हें जगाया, ठीक है, अपने विचारों से शक्तिमान बनाना, तो आप भी शक्तिमान बन जाओगे। तो वही चीज है यहाँ पे कि भगवान क्या है, जिस इंसान ने अपने कर्मों से ये सिद्ध कर दिया कि ऐसा भी एक, एक आइडियल लाइफ ये हो सकती है, ठीक है, थॉट्स ये हो सकते हैं, जीवन का पर्पस ये हो सकता है, तो वो भगवान बन जाते हैं, ठीक है, वही चीज रहती है। तो for 12 years he led a hard and lonely life, at the end of which he attended enlightenment. Clear हुआ? तो ही टॉट सिंपल डॉक्ट्रिन। अब उन्होंने बहुत सिंपल सी चीजें सिखा के गए, ठीक। वर्धमान महावीर ने jainism में उनका ये कंट्रीब्यूशन रहा, उन्होंने बहुत सिंपल सी चीजें सिखा के गए। जैसे आप टाइम फ्रेम देखोगे तो एक चीज और बता देता हूं कि 500 बीसी, मतलब आज से 2500 साल पहले के टाइम पीरियड में अगर आप देखेंगे तो वर्धमान महावीर का जन्म हुआ, ठीक है, और उसी समय में बुद्धिज्म भी फ्लरिश हो रहा था। तो बुद्धिज्म गौतम बुद्ध बाद में आए, ठीक है, वर्धमान महावीर फिर गौतम बुद्ध, और उस समय पे jainism बुद्धिज्म ये ऐसे रिलीजन थे जो पहले से जो वैदिक लिटरेचर वगैरह उस हिसाब से जो रिलीजियस लाइफ चल रही थी तो उसकी कमियों को पूरा कर रहे थे, ठीक है। उन्होंने सिंपल सी डॉक्ट्रिन दी अपनी, क्या डॉक्ट्रिन दी कि men and women who wish to know truth must leave their homes, ठीक है। उन्होंने क्या बोल दिया कि ये हाईलाइट अहिंसा होना चाहिए था, होम्स को हाईलाइट कर दिया उन्होंने, ठीक, ये करते हैं सारा काम। तो अब क्या है कि men and women who wish to know the truth must leave their homes. उन्होंने बोला अगर सत्य की तलाश करना है आपको तो घर में तो क्या आपके परिवार में उलझे रहोगे आप, अटैचमेंट बहुत ज्यादा होगा, मेरा बेटा, मेरी गाड़ी, ठीक है, मेरा घर, तो आपको वो सब छोड़ के जाना होगा, ठीक है, वो सब छोड़ के जाना होगा। Follow very strictly the rules of ahimsa, ठीक है, अपने आप को डिटैच करो और अहिंसा का पाथ अपनाओ। अहिंसा मतलब क्या होता है? अहिंसा मतलब नॉन वायलेंस। आपको किसी भी तरह से सोच से, अपने विचार से, ठीक है, मतलब अपने थॉट में भी आपको वायलेंट नहीं होना है, अपने एक्ट में वायलेंट नहीं होना है, ठीक है। तो उस तरह से उन्होंने बोला कि आपको स्ट्रिक्टली अहिंसा को फॉलो करना होगा, लड़ाई वड़ाई नहीं करना है बिल्कुल भी। फिर क्या होता है, आ, ये जो इनके Ideas हैं, इनके जो थॉट्स हैं, जैसे आप देखेंगे तो फाइव वोज ऑफ jainism क्या क्या है, तो अहिंसा है, ठीक है, आ, आ, इस तरह से पांच वोज है, असत्य, ब्रह्मचार्य, अपरिग्रह है, ठीक है। तो आ, ये सारे जो वोज हैं, फाइव वोज, ये jainism के बेसिक प्रिंसिपल्स, अंडरलाइंग प्रिंसिपल्स हैं, इन्हें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा और समझाऊंगा अभी। तो अब इनकी पॉपुलैरिटी जो है ना वो लोगों में बहुत ज्यादा बढ़ी, तो इन्फ्लुएंस अमंग पीपल जो देखा जाए तो इनके Ideas लोगों को किस तरह से इन्फ्लुएंस कर गए, क्यों इन्फ्लुएंस कर गए, तो Mahavir use Prakrit in his teaching. Prakrit पहले भी पढ़ा आपने, बुद्धिज्म में भी क्या था, प्राकृत का इस्तेमाल किया गया। तो प्राकृत लैंग्वेज, सिंपल लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने क्या किया, लोगों को संदेश दिया अपना, और लोगों ने उस संदेश को फिर फॉलो भी किया बाकायदा, ठीक है। The Prakrit spoken in Magadh was known as Magadhi. और एक और मजेदार चीज क्या है कि ये लैंग्वेज जो है तो ये लैंग्वेज वेरी करती थी, प्राकृत लैंग्वेज जो है तो हर रीजन के हिसाब से अलग अलग तरीके से बोली जाती थी, ठीक है। जैसे अब हिंदी है तो आपको पता है हिंदी हार्टलैंड चार पांच स्टेट से ऊपर नॉर्थ इंडिया के, अब इसमें भी क्या है वेरिएशन आ जाते हैं। जैसे मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड में बुंदेलखंडी हिंदी है वो, लेकिन हिंदी और बुंदेलखंडी मिक्स है, ठीक है। भोजपुरी जो है तो आपको एक थोड़ा सा क्या मिलेगा, एसेंट उधर से मिलता रहेगा, वेरिएशन मिलता रहेगा। तो वैसे ही क्या है कि प्राकृत जो है तो प्राकृत मगध में बोली जाती थी, तो मगध में जहां प्राकृत बोली जाती थी वहां पे मगधी हो गई, ठीक है। अब मगध वाला रीजन देखो, कनेक्ट ऐसे करना है topics. अब मगध वाला रीजन तो मैंने आपको जब महाजनपद बताया था मगध वाला, तब समझाया भी था क्या कि अलग अलग तरह से चीजें वेरी करती है। कैसे वेरी करती है कि जो रूलर्स हैं तो रूलर्स किस रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू को फॉलो कर रहे हैं उस हिसाब से वो अपनी पॉलिसीज को रखेंगे सारी चीजें। तो आपने जैसे क्या बिंबिसार के बारे में पढ़ा, अजातशत्रु के बारे में पढ़ा, तो बिंबिसार एक आ, मतलब jainism को फॉलो करते थे। फिर अजातशत्रु की बारी आती है तो जैन टेक्स्ट जो है वो अजातशत्रु को क्लेम करते हैं कि हाँ अजातशत्रु ने क्या किया है, jainism को फॉलो किया है। क्यों? क्योंकि उनके पिताजी भी जैन थे, ठीक है। जैन टेक्स्ट वो बताते हैं, जो लिटरेचर मिला ना हमें, लिटरेरी मटेरियल बाद में मिला। फिर उसके बाद में से बुद्धिज्म को अगर देखोगे तो बुद्धिज्म में जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है वो ये बोलते हैं अजातशत्रु ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। जैसे आपने एक वो भी देखा था कि अजातशत्रु जब अटैक करने जा रहे थे वज्जी पे तो उन्होंने पूछा था किससे, गौतम बुद्ध से, अपने एक कमांडर को पहुंचा के। तो ये कहानियां हैं, मतलब कहानियां हैं अलग अलग रिलीजियस टेक्स्ट। और इसी चक्कर में क्या हिस्टोरियंस भी कभी कभी बैफल्ड हो जाते हैं क्या कि इस टेक्स्ट में लिखा, इस टेक्स्ट में लिखा, सही है तो है क्या, तो दोनों का पढ़ लो, बात खत्म, <laughs> ठीक है, उस तरह से क्लियर हुआ। तो ये मैंने आपको बहुत कुछ बताया jainism के बारे में, वर्धमान महावीर के बारे में, क्लियर है ये चीजें। अब जैन्स के अगर हम देखें तो जैनास किसे कहा जाता है, जैसे मैंने आपको बताया जो तीर्थंकर होते हैं जिन्हें एनलाइटमेंट मिल जाता था ना, उन्हें अरिहंत भी कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट अरिहंत या फिर जैन जिन जिना कहा जाता है, जिना, ठीक है, कि जिन्होंने एनलाइटमेंट अटेंड कर लिया। तो वर्धमान महावीर जैसे क्या हो गए, अरिहंत हो गए, क्लियर है। अब जो महावीर के फॉलोवर है वो जैन हो गए, ठीक है, जैन धर्म के फॉलोवर हो गए। तो उनको प्रिंसिपल्स क्या दिए गए, जैसे they led very simple life, बहुत साधारण जीवन जीना है हमें, ठीक है।
साधारण जीवन जीना है मतलब ऐसा नहीं कि आपको बहुत मटीरियलिस्टिक होना है आपको, ठीक है। बेगिंग फॉर फूड, खाना भी क्या है, जीवन खाने के लिए थोड़ी ना जी रहे हैं हम, ठीक है, जीने के लिए खाना है, ऐसा तो नहीं कि बस खाना है इसीलिए आप कुछ भी करते जा रहे हैं। तो इस सेंस में क्या उन्होंने बोला कि जितना जरूरत है उतना भीख मांग के भी तुम अपना काम चला सकते हो। तो begging for food, they had to be absolutely honest, ठीक है, ऑनेस्टी पे बहुत ज्यादा फोकस किया गया, झूठ नहीं बोलोगे, लड़ाई दंगे नहीं करोगे, इन सारी चीजों पे। Specially asked not to steal, चोरी नहीं करना है, ऑनेस्ट होना है। ऑनेस्टी में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपको क्या करना है, चोरी नहीं करना है। फिर क्या है, they had to observe celibacy, ब्रह्मचार्य, ब्रह्मचार्य अपनी मतलब जो डिजायर्स है उन्हें कंट्रोल करना है आपको, ठीक है, अपने आप को सेक्सुअली डिटेच करना है वर्ल्ड से, तो सेलिबेसी फॉलो करना होगा। Man had to give up everything including their clothes. और फिर वही बात है, अब डिटैचमेंट रखना है तो डिटैचमेंट में यही कि, अ, मेरी टी शर्ट, ठीक है, मेरा शर्ट और मेरे, अ, बच्चे, मेरी गाड़ी, मेरा घर, ये सारी चीजें नहीं, आपको अपने आप को डिटैच करना है। तो उन्होंने बोला कि इतना डिटैच कर दो कि आप अपने क्लोथ्स भी छोड़ दो। तो आपने देखा होगा बहुत सारे जैन सेंट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो इस तरह से बिना कपड़ों के होते हैं, ठीक है। अब jainism में दो सेक्ट हैं, एक आपने देखा होगा एक सेंट ऐसे होते हैं जो व्हाइट क्लोथ्स में रहते हैं, तो वो श्वेतांबर सेक्ट हो गया, ठीक है, मतलब jainism धर्म है उसको अलग-अलग तरह से इंटरप्रेट किया गया। तो, आ, सफेद कपड़े में जो रहते हैं वो श्वेतांबर हो गए, और जो, आ, कह सकते हैं अपने कपड़ों को भी क्या कर देते हैं, त्याग देते हैं, वो दिगंबर सेंट होते हैं, ठीक है। तरुण सागर जी जैसे, आ, सुना होगा आपने, आया समझ में। तो, अ, अब ये जो आपको सारे रूल्स दिखे ना, तो अब रूल्स थ्योरेटिकली कितने अच्छे लग रहे हैं कि आपको ये सब काम नहीं करना है, ठीक है, मतलब आपको एब्सोल्यूट ऑनेस्टी रखना है सब कुछ। तो आप अगर देखोगे ना तो बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं। और एक चीज और बताता हूं, क्योंकि, अ, उतना वो नहीं है ना, अ, कह सकते हैं कि विजिबिलिटी नहीं है, अ, क्योंकि उतने, अ, फॉलोअर्स तो हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं, लेकिन, अ, धर्म को क्या है, जैसे बुद्धिज्म है, jainism है, तो, अ, जो कह सकते हैं माइनॉरिटी में जो होते हैं तो इनको हम उतना इंटरेक्ट नहीं करते, हमें उतना ज्यादा पता नहीं चलता है। एक चीज मैं आपको बताता हूं, jainism में जो उपवास, जो व्रत होते हैं, ठीक है, वो बहुत बहुत ज्यादा कठिन होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि प्रैक्टिसेस जो बहुत डिफिकल्ट होती है, प्रैक्टिसेस बहुत डिफिकल्ट होती है, तो very difficult for man and women to follow the strict rules. तो इतने स्ट्रिक्ट रूल्स थे तो इन्हें फॉलो करना सबके बस की नहीं थी। तो इसीलिए क्या होता है, तो थाउजेंड्स लेफ्ट, हाँ मतलब सबके बस की नहीं थी, तो एक अल्टरनेटिव, मतलब हम, मैं जैन हूं मान लो, जैसे एक एग्जांपल दे रहा हूं, मैं जैन हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं इस तरह से क्या करूंगा, स्ट्रिक्टली सारे प्रिंसिपल्स फॉलो करूंगा। तो स्ट्रिक्टली प्रिंसिपल्स फॉलो करने वाले कुछ लोग हुए, और कुछ लोग ऐसे भी हुए फिर जो जैन धर्म को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन वो ये जो फॉलोअर्स हैं, ठीक है, जैसे जो मॉन्क्स हो गए, जैन मॉन्क्स, उनके, उनकी सेवा में लगे रहते हैं। तो फिर अब लोगों ने जो बहुत कठिन था तो अपने अपने हिसाब से आसान करते चले गए चीजों को। तो those, uh, thousands left their homes to learn and teach new way of life, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने jainism के सारे प्रिंसिपल्स को स्ट्रिक्ट होने के बावजूद भी फॉलो किया, ठीक है। And many more remained behind and supported those who became monks, nuns, providing them with food, ठीक है। तो बहुत सारे लोग जिन्हें बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट लगा तो वो घर पे ही रहते थे, लेकिन वो इनके प्रिंसिपल्स फॉलो करते थे, इन्हें फॉलो करते थे, जो मॉन्क्स थे, जो नन्स थी, उन्हें क्या करते थे, खाना देते थे, उनके लिए व्यवस्था करते थे, ठीक है। तो ये jainism की कहानी हो गई है। आगे और अगर जैसे देखें तो Jainism is more popular among the trader compare to the farmers, ठीक है। ट्रेडिंग ग्रुप के बीच में ये धर्म ज्यादा पॉपुलर हुआ as compare to farmers. Reason सोचो जरा दो मिनट के लिए बस, क्या कारण रहा होगा? कारण देखो सिंपल सा है, jainism में क्या बोला गया, अहिंसा फॉलो करना है तुम्हें, ठीक है, अहिंसा का जो पाथ है उसे फॉलो करना है, मतलब तुम्हें बिल्कुल भी वायलेंस नहीं करना है, किसी, किसी की भी, आ, मृत्यु नहीं मतलब होने देना है या फिर हत्या नहीं करना है। तो अब वो एक छोटा सा कीड़ा लगा के क्या हो जाएगा, इंसान हो जाएगा। तो इंसान को तो कोई नहीं मार रहा है खैर, ठीक है, लेकिन छोटे छोटे कीड़े ये हो गए, मच्छर हो गया, मच्छर बैठा हुआ है, क्या करना है, बस ऐसा करना है, बेचारे की तो जान चली जाएगी। लेकिन jainism में बोला कि नहीं, लाइफ मतलब लाइफ, वो हर चीज में लाइफ है। तो उस सेंस में फार्मर्स जो थे, फार्मर्स को ये रिलीजियस आइडिया बड़ा टफ लगा। क्यों? क्योंकि अब फार्मर्स को क्या करना है, इंसेक्ट को मारना पड़ेगा, उनको नहीं मारेंगे तो उनकी फसल खा जाएंगे इंसेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे तो सर्वाइवल वाली बात आ गई है। तो आप देखेंगे लेकिन ट्रेडर्स को ऐसा कुछ किसी को मारना पीटना नहीं, उन्हें तो सामान लेना है और बेचना है, ठीक है, ये सारी चीजें। तो ट्रेडर्स में ज्यादा पॉपुलर हुआ रिलीजन, ठीक है, jainism जो है ट्रेडर्स में ज्यादा पॉपुलर हुआ एज कंपेयर टू फार्मर्स। कारण मैंने आपको बता दिया क्यों, क्योंकि farmers who had to kill insect to protect their crops found it more difficult to follow the rules. जो रूल्स दिए गए हैं, जो रूल्स डॉक्ट्राइन में प्रिस्क्राइब किए गए हैं, उन्हें ज्यादा डिफिकल्ट लगे, ठीक है। अब देखो spread of Jainism, spread of Jainism मैं आपको बताता हूं किस तरह से फैला। तो spread to different part of North India, Gujarat, Tamil Nadu and Karnataka. तो इंडिया में jainism फ्लरिश हुआ, ठीक है, अलग-अलग पार्ट्स में फ्लरिश हुआ, अलग-अलग जगह पे बहुत सारे फॉलोअर्स, आप जैसे देखेंगे बहुत सारे फॉलोअर्स, बहुत सारे फॉलोअर्स आज भी है jainism के, ठीक है, इस धर्म को फॉलो किया जाता है। और अब जो टीचिंग्स थी महावीरा की, तो महावीरा की टीचिंग्स उनसे पहले जो तीर्थंकर्स हुए उनकी टीचिंग्स जो थी, तो initially they were transmitted orally, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा वैदिक टेक्स्ट में भी क्या हुआ था, बुद्धिज्म में भी क्या हुआ था कि शुरुआती दौर में आ, महावीरा जो थे, गौतम बुद्धा जो थे, इन्होंने जब बोला वो उनके शिष्यों ने सुना, शिष्यों ने सुन लिया, स्मरण कर लिया, याद कर लिया, वो और सुनाते चले गए आगे। तो ओरली सारी चीजें चलती जा रही थी, ओरली सारी चीजें चलती जा रही थी। तो इनिशियली ट्रांसमिटेड ओरली, फिर क्या होता है, they were written down in the form in which they are presently available. तो आज जो रिटन टेक्स्ट अवेलेबल है तो ये कब लिखे गए थे, जिस तरह से आज आप देखते हो तो ये लिखे गए थे presently available at the place called Vallabhi, ये ध्यान रखना, ठीक है। वल्लभी एक जगह है गुजरात में, आप आगे पढ़ोगे, ठीक है, आने वाले chapter में मैप ऐप पे भी दिखाऊंगा मैं आपको। तो वल्लभी में, आ, Vallabhi in Gujarat about 1500 year ago, तो मतलब 500, मतलब आप देख रहे हो महावीरा की बर्थ के लगभग लगभग एक सा-, एक हजार साल बाद उनकी टीचिंग्स को लिखा गया। एक हजार साल तक क्या हो, चलता रहा कि उन्होंने जो टीचिंग दी वो वर्बली ओरली क्या होते चलेगी, ट्रांसमिट होते चलेगी एक इंसान से, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, इस तरह से। फिर अल्टीमेटली क्या होता है, 500 एडी, अ, या फिर कॉमन एरा जो है उस टाइम पीरियड में लिखी गई, ध्यान रहेगा ये। So this was all about Jainism. Jainism के कुछ प्रिंसिपल्स, jainism की कुछ इंटरेस्टिंग चीजें, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई इस वीडियो में। आशा करता हूं आपको समझ में आई है, ठीक है। अब इसे टॉपिक से कनेक्ट कर लेना कि हाँ इस तरह से नए नए रिलीजियस आइडियाज जो हैं तो डेवलप हो रहे थे इस टाइम पीरियड में। क्लियर हुआ? तो इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section.
Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.